पाठ चार, रक्षाबंधन, त्योहार। प्रतिशब्द, राखी केवल भाई बहन का त्योहार नहीं है, अपितु ये मनुष्यता तथा भाईचारे का पर्व है। रविंद्रनाथ टैगोर। रक्षाबंधन भाई बहन के पवित्र प्रेम का अनोखा त्योहार है। यह त्योहार भाई बहन के प्रेम का प्रतीक है। इस दिन बहनें अपने भाइयों की कलाई पर राखी बांधकर उनके लिए मंगल कामनाएं करती हैं। भाई भी बहनों को हर प्रकार की विपत्ति से रक्षा करने का वचन देते हैं। इस दिन बाजारों में खूब रौनक होती है। जगह जगह राखियां बेची जाती हैं। मिठाइयों की दुकानों पर भारी भीड़ जमा रहती है। सब लोग अपनी अपनी पसंद की मिठाइयां खरीदते हैं। राखी का त्योहार प्रतिवर्ष सावन मास की पूर्णिमा को मनाया जाता है। इसके संबंध में कुछ कथाएं प्रचलित हैं। हजारों वर्ष पहले देवताओं और राक्षसों में युद्ध होने वाला था। राक्षस बहुत शक्तिशाली थे। देवताओं के राजा इंद्र बार बार राक्षसों से पराजित हो जाते थे। इसलिए उनकी पत्नी शची ने कठोर तपस्या करके उनके लिए रक्षा सूत्र तैयार किया। जब वे युद्ध के लिए जाने लगे तो शची ने उनकी आरती उतारी, उनके माथे पर तिलक लगाया और उनके दाएं हाथ की कलाई में वह रक्षा सूत्र बांधा। यहीं से रक्षा बंधन का त्योहार आरंभ हुआ। धीरे धीरे त्योहार का रूप बदला। यह त्योहार भाई बहन के प्रेम का प्रतीक बन गया। जब देश में मुगलों का शासन था तो राखी बांधने की एक ऐतिहासिक घटना हुई। चित्तौड़ के राजा राणा सांगा की विधवा रानी कर्मवती के राज्य पर गुजरात के सुल्तान बहादुर शाह ने आक्रमण कर दिया। कर्मवती बड़ी वीरता से लड़ी, पर उसे विश्वास हो गया कि युद्ध में उसकी विजय नहीं हो सकेगी। ऐसा कहा जाता है कि तब उसने मुगल सम्राट हुमायूं के पास एक राखी भेजी और सहायता के लिए प्रार्थना की। हुमायूं ने भी उसे अपनी बहन मान लिया। अपना कर्तव्य निभाने के लिए वह अपनी सेना लेकर चित्तौड़ की ओर चला, पर जब वह चित्तौड़ पहुंचा तब तक महारानी कर्मवती की हार हो चुकी थी और उसने चित्तौड़ की हजारों स्त्रियों के साथ जौहर कर लिया था।
हुमायूं को बहुत दुख हुआ। उसने गुजरात पर तुरंत हमला करके सुल्तान को पराजित कर दिया। आज भी बहनें इस दिन राखी बांधते समय प्रार्थना करती हैं कि राखी उनके भाई को हर संकट से बचाए तथा भाई भी अपनी बहन की रक्षा का प्रण करते हैं। इसलिए राखी का बंधन रक्षा का बंधन कहलाता है। सीख, हमें सदैव प्रेम और भाईचारे के साथ रहना चाहिए। शब्द संपदा, विपत्ति, मुसीबत, पूर्णिमा जब पूरा चाँद निकलता है, तिलक, टीका, सम्राट, राजा, रक्षा सूत्र हाथ की कलाई में बांधा जाने वाला रक्षा कारक धागा, प्रचलित जिसका चलन न हो, पराजित हारा हुआ, पवित्र पावन।